सद्गुरु आपने इस तथि के बारे में जिक्र किया था कि अब पिछले कर्मों को बदलने की कोशिश के बारे में नहीं है तो इसलिए कि आप इरादे की शक्ती के बारे में बात कर सकते हैं और ये इतना महत्वपूर्ण क्यों है आपने किताब में सुंदर उधारन दिये हैं जो दिखाते हैं कि वही चीज जब आप अलग इरादे से करते हैं तो आपकी मन्शा, आपके इरादे ही सब कुछ तै करते हैं कि आपके कर्म और इकठा होंगे या नहीं तो एक बार ऐसे हुआ कि शंकरन पिल्लई अपने वकील के पास काए उन्हें अपनी पतनी से तलाख चाहिए था वकील ने पूछा क्यों आप तो उनके साथ ठीक से हैं, क्या दिक्कत है शंकरन पिल्लई ने कहा उनके टेबल मैनर्स इतने खराब हैं उनके टेबल शिष्टा चार इतने भयानक है, मैं अब उनके साथ नहीं रह सकता पर वकील पूछता है, आप अठारा साल से शादी शुदा है अब जाकर आपको पता चला उनका टेबल शिष्टा चार खराब है उन्होंने कहा, हाँ तो कल दोपहर को ही मुझे टेबल शिष्टा चार पर किताब पढ़ने का मौका मिरा इसको पढ़ते ही मुझे पता चला कि इनका शिष्टा चार बहुत खराब है तो मैं उनके तलाक देना चाहता हूँ तो लोगों की मनशा लगातार बदलती रहती है किसी इरादे पर बने रहने का मतलब मूल योजना पर बने रहना बाकी का प्लान किसी भी तरह जा सकता है ये एक सीधी लाइन में जाएगा या टेड़ा या जिगजाइग जाएगा हम नहीं जानते बहुत सारी जीवन परिस्थेतियां है पर मूल मनशा को एक जगा पर बनाए रखना है जब तक आप अपनी पहचान नहीं बदलते आपकी मनशा कायम नहीं रह पाएगी मतलब जब तक आपकी पहचान बहुत ज़्यादा आपके शरीर या आपकी बुद्धी या आपकी भावनाओं से जड़ी है तो आप बस एक व्यक्ती की तरह ही काम कर सकते हैं तो आपकी मनशा बहुत महत्वपून है पर साथ ही मनशा से ज्यादा आपने जिस तरह की पहचान से खुद को जोड़ रखा है मनशा उसका नतीजा है अगर आपने एक बहुत ही मजबूत व्यक्ती की पहचान ली हुई है तो आप देखेंगे कि सबसे अच्छे इरादों के साथ भी सबसे बुरी चीज़ें हो सकती हैं मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि धर्ती पर सबसे भयानक चीज़ें सबसे अच्छे इरादों के साथ हुई है जो लोग मानते थे कि वे महान काम कर रहे हैं उन्होंने सबसे भयानक काम किये आज भी जो लोग मानते हैं कि वे भगवान का काम कर रहे हैं वो दुनिया में सबसे भयानक चीजे करते हैं क्योंकि पहचान ठीक किये बिना इरादा बहुत शक्तिशाली हतियार बन सकता है पहचान ठीक करना सबसे महत्वपूर्ण चीज है आपकी पहचान कितनी छोटी है या कितनी बड़ी है ये तै करेगा कि आपकी मनशा क्या है मनशा पैदा करने की आपकी ख्षमता किस तरह की आपकी मनशा है कृप्या ये समझे कोई आदमी जो अपराद कर रहा है उसका भी एक मजबूत इरादा है कोई जो कुछ और कर रहा है कई देश, बिजनिस, अतीत में हुए कई राज वे सब मानते थे कि दुनिया जीतने का उनका एक बड़ा अच्छा इरादा था और आपको उन मनशाओं के नतीजे पता है ठीक है हमने सामराज जवाद को जहला है शायद यहाँ उतना नहीं आपने भी कुछ हद तक जहला है पर दुनिया के दूसरे हिस्सों में आफरिका, एशिया में हम सामराज जवाद का फल जानते हैं उसकी वज़ा से हम पर क्या बीती है पर उनके दिमाग में एक दुनिया बनाने का उनका ये इरादा एक शक्तिशाली अद्भुत इरादा था ठीक है? तो ये बहुत ज़रूरी है कि पहले हम पहचान को ठीक कर लें अगर आप पहचान को एक सीमित पहचान न बना कर सर्वव्यापी बना लेते हैं तब मनशाएं अपने आप ही बहेंगी देखिए, आप जिससे पहचान जोड़ते हैं उसके लिए आपकी मनशाएं हमेशा सबसे अच्छी होंगी आपको उन मनशाओं को पालने की ज़रूरत नहीं है अगर आपका एक छोटा बच्चा है अब आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मैं इस बच्चे के साथ बस अच्छा ही करूँगा आपको वैसा सोचने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप जिसे अपना मानते हैं उसके लिए अपने आप ही सारी मनशाएं बन जाती हैं आपको सारी दुनिया को अपना मानना है और ये वास्तव में आपका ही है